जय प्रभु जगन्नाथ। स्वावलंबी फाउंडेशन के संस्थापक एंड चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सम्माननीय शिशिर साहू जी, मन करता है आपका कोटि कोटि अभिनंदन करूँ, अभिवादन करूँ। आपने एक ऐसे महामानव, महान विभूति, भारत माता के ऐसे वरद पुत्र, Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee के जीवन पर कुछ बातें कहने के लिए मुझे निमंत्रण किया है। मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। मेरा सौभाग्य है कि मैं संघ का एक स्वयंसेवक जब छः सात साल की उम्र में था, उस समय बन गया था और कॉलेज में अध्ययन करते समय और पढ़ाते समय संघ के निर्देश पर ही राजनीति को न जानते हुए भी 27 वर्षों के पढ़ाने के पश्चात मुझे कहा गया कि राजनीति के अंदर आपको लाना है और इसलिए 91 में, यानी 1991 में मुझे सिरसा विधानसभा से भारतीय जनता पार्टी की तरफ से चुनाव लड़ने का एक अवसर प्रदान किया गया। इससे पहले मैं माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी को देखा था, उनके साथ जलपान भी करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था, लेकिन 91 में मेरी चुनाव सभा को संबोधित करने के लिए जब वो सिरसा में पधारे, तब उनके श्री चरणों में बैठने का हमको सौभाग्य प्राप्त हुआ और उनका सीधा सीधा भाषण सुनने का, और उनका प्रवचन कहिए, उद्बोधन कहिए या एक संतवाणी कहिए, उसको सुनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। तब से लेकर मैं प्रदेश का अध्यक्ष बना या उनके साथ और उनके दर्शन करने का सौभाग्य कभी मैंने चूका नहीं। जहाँ तक संभव हो सका उनके दर्शन करने का मैंने सौभाग्य प्राप्त किया। उनके बारे में दुनिया ने तो जितना गा, गायन किया है, कल्पना से बाहर है, लेकिन मुझको जो समझ में आता था वो मैं उनकी रचनाओं के माध्यम से, उनके प्रबोधनों के माध्यम से कुछ शब्द आपके सामने निवेदन करना चाहता हूँ। वो मेरी नज़र में संन्यस्त हिंदू सम्राट थे। हिंदू तन मन, हिंदू जीवन, रग रग हिंदू मेरा परिचय।
ऐसा लगता था रणचंडी की अतृप्त प्यास है, शंकर का क्रोधानल है, डमरू की प्रलय ध्वनि है, दुर्गा का उन्मत्त हास है, यम की प्रलयंकार है। ऐसा लगता था जब उनको सुनते थे कि जीवन का ध्येय नहीं है, कीर्ति या धन है, सुख भी नहीं, धर्म भी नहीं, ना कोई दर्शन है, ज्ञान भी नहीं, बल भी नहीं, न कोई चिंतन है, जीवन का अंतिम लक्ष्य स्वयं जीवन है। ऐसा उनकी बातों से और उनकी बातों से और उनकी जितने भी कर्म हैं, कर्म योगी के नाते हर कर्म को अकर्म मानकर चलने का जो है, वो ज्ञानवीर भी हैं, विज्ञान वीर भी हैं, कर्मवीर भी हैं। उनको सुनते सुनते ऐसा मन में बार बार लगता था कि नहीं चाहिए पद यश गरिमा, सभी चढ़े माँ के चरणों में, भारत माता की जय केवल शब्द पड़े जग के कर्णों में। ध्यान में आता रंती देव की, न तो हम कामये राज्यम न स्वर्गम न पुनर्भवम, कामये दुख तप्ता नाम प्राणी नाम आर्तनाशनम। Neither pelf nor power ना रीबर्थ नाइदर हेवंस, कुछ भी तो नहीं चाहिए। Only I wish to redress the sufferings of the suffering humanity, जो डाउन ट्रोडन है, अनप्रिविलेज्ड हैं, अनलव्ड हैं, अनरेस्पेक्टेड हैं, उनको अपना प्रेम दें। ऐसे महामानव जो सत्ता की संस्कृति पर संस्कृति की सत्ता को अधिष्ठित करना चाहते हैं, जो सत्ता प्रेम को, सत्ता इसलिए सत्ता के साथ जिनका प्रेम है उनके स्थान पर प्रेम की सत्ता को अधिष्ठित करना चाहते हो, जो चाहते हो कि मंगल में जीवन ढूँढने की क्या आवश्यकता है, जीवन में मंगल की तलाश करें। राजनीति नहीं, राष्ट्र प्रीति, राजधर्म, राष्ट्र धर्म, ये मेरे लिए प्रमुख है, राजनीति नहीं। मैं राष्ट्र नेता नहीं, राष्ट्र सेवक हूं। पद नहीं, पाद सेवन करने की जिसकी इच्छा है, चरण चुंबन करने की जिसकी इच्छा है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म स्थान, दीक्षा स्थान, परिनिर्वाण स्थान, उन सबको अगर नतमस्त होकर उनके श्री चरणों में झुककर उनको अगर सबसे पहले किसी ने उद्भासित किया, चमत्कृत किया, उत्कृष्टता प्रदान की, तो वो अटल बिहारी वाजपेयी ही तो थे। अजात शत्रु थे, सर्वमित्र थे, सबके प्रति समभाव, सद्भाव, स्वधर्म का पालन, पूरा जीवन जिसका यज्ञ है, पूरा जीवन जिसका ऑस्टेरिटी है, performing the prescribed duties perfection, यज्ञ कर्म समुद्भवा, यही तो है Atal Bihari Vajpayee. ऑस्टेरिटी कितनी पवित्रता है, कितना तप है, कितना संयम है, कितना अपरिग्रह है। कुछ भी तो नहीं चाहिए, चाहिए तो केवल ये चाहिए कि तेरे ही हों मेरे निखिल विचार भावना चिंतन, मेरे उर आवेग हृदय संकल्प सकल संवेदन, तुझसे ही है मेरे जीवन के व्यापार प्रतिक्षण, मेरे तन का एक एक अणु शोणित का प्रति कण कण। हर श्वास, हर प्रकार की दिल की धड़कन, रक्त का कण कण, आयु का क्षण क्षण, जीवन का हर स्वप्न, जीवन का हर प्रश्न, सुमन हो या चमन हो, नीड़ का तृण तृण, वह भारत माता के चरणों में ही तो समर्पित उन्होंने किया। इस प्रकार का निर्भय एक क्रांतिवीर, दृष्टा सृष्टा, विदेश में विपक्ष के नेता रहते हुए पंडित जवाहरलाल नेहरू कहते थे कि ये व्यक्ति आने वाले समय में कभी देश का प्रधानमंत्री बनेगा। सदन में बोलें, बाहर बोलें, कहीं भी बोलें, संसद खचाखच भरा होता था उनकी वाणी को सुनने के लिए। विपक्ष के सब लोग प्रयत्न पूर्वक उनकी बात को सुनने का प्रयास करते थे। क्या बात है, हार नहीं मानूँगा, रार नहीं ठानूँगा, काल के कपाल पर लिखता हूँ मिटाता हूँ, मैं गीत नया गाता हूँ। Present moment, that is the being, that is the transcendence, that is the existence, that is the अस्तित्व, that is the perfection, that is the beauty, that is the bliss, that is the self, that is the soul. यही तो सब कुछ उनके लिए था। और संघर्ष करना हो, पार्टियाँ टूटेंगी, बनेंगी, सरकारें आएँगी जाएँगी, पर माँ भारत, माँ भारती की अस्मिता, सुस्मिता, उसके लिए कोई सौदा नहीं। एक वोट खरीदा जा सकता था, मंडी लगी हुई थी, 269 अगेंस्ट 270, और एक व्यक्ति जो किसी प्रदेश के मुख्यमंत्री भी थे और एमपी भी थे, उन्हीं की आत्मा पर छोड़ा गया कि आप वोट देना चाहें तो दें, और उसी एक वोट के कारण उस समय की सरकार, Atal Bihari Vajpayee की सरकार गिरी। लेकिन उन्होंने उसको खरीदने का प्रयास नहीं किया। संसद मंदिर है, संसद बचपन का झूला है, यौवन की फुलवाड़ी है, बुढ़ापे की काशी है। और मुझे ध्यान में आता है जब देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जब देश के प्रधानमंत्री बने, तो संसद की सीढ़ियों पर अपना माथा, माथे से संसद की सीढ़ियों पर चरण वंदना किया, ये बताते हुए कि मैं 130 करोड़ लोगों के आशीर्वाद का कवच पहनने के लिए तत्पर हूँ, आतुर हूँ, तैयार हूँ। मैं भारतीय जनता पार्टी के तरफ से प्रधानमंत्री अवश्य हूँ, लेकिन मैं 130 करोड़ की जनता का आशीर्वाद का कवच लेकर संसद में जा रहा हूँ, उनके चरणों में प्रणाम करता हूँ। यही अटल बिहारी वाजपेयी से तो सीखा जब अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा, नरेंद्र भाई, राजधर्म को निभाना हमारी प्राथमिकता है। Outlying all the sorts of discriminations, किसी भी प्रकार के पक्षपात करने का, one man one value इसे in all the spheres of life, एक व्यक्ति एक उसका कीमत कहना चाहिए, उसका सम्मान कहना चाहिए। That is what Atal Bihari Vajpayee was. उन्होंने कैसे कैसे कीर्तिमान स्थापित किए। विपक्ष के नेता होने के बाद देश के माननीय प्रधानमंत्री श्रीमान नरसिंह राव जी ने जब जिनीवा कॉन्फ्रेंस के अंदर कश्मीर के विषय पर बातचीत करने को कहा गया तो उन्होंने विपक्ष के नेता अटल बिहारी वाजपेयी को कश्मीर के ऊपर विषय प्रस्तुत करने के लिए भारत की तरफ से उनको भेजा। और जब बेनजीर भुट्टो ने देखा यूएनओ के अंदर कि ये कहाँ से आ गया, ये विपक्ष का नेता किधर से आ गया। 1971 का युद्ध हो, जिसको वार वेटरन्स अभी हम कल प्रधान माननीय प्रधानमंत्री जी ने पूरे पूरे देश की तरफ से उन बहादुर सैनिकों को शत शत नमस्कार किया है, जिन्होंने भारत की अस्मिता, अखंडता और भारत की सर्वोच्चता को दुनिया के अंदर स्थापित किया था। कल ही कल ही इस प्रकार का कार्यक्रम पूरे देश में हुआ है, मशालें जली हैं, स्वर्णिम विजय दिवस मनाया गया है। और उस समय उन्होंने कहा था कि देश की प्रधानमंत्री जी, घमासान हो, तूफान हो, झंझावत हो, किसी भी तरह का कैसा भी संकट क्यों ना हो, वीराने हो, भारतीय जनता पार्टी हम आपके साथ कदम से कदम मिलाकर चलना होगा। हम कदम से कदम मिलाकर आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं। भारत की भारत की अखंडता और भारत की प्रभुता और भारत का भारत की उत्कृष्टता को कभी भी दाग नहीं लगने देंगे। अटल बिहारी वाजपेयी संसद में जब कभी मनमोहन सिंह जी फाइनेंस मिनिस्टर के नाते बोले, अटल जी ने जब उनका उत्तर दिया तो मनमोहन सिंह जी घबरा गए, स्तब्ध रह गए और नरसिंहा राव के पास आकर कहा कि मेरा इतना बड़ा अपमान संसद में हुआ है, मैं त्याग पत्र देना चाहता हूं और मैं त्याग पत्र देकर रहूंगा, मैं मानूंगा नहीं। नरसिंह राव ने लाख कोशिश किया समझाने के लिए कि सदन में ऐसा चल, नहीं नहीं मेरा बहुत अपमान हुआ, मैं तो त्याग पत्र दूंगा। अल्टीमेटली अंततः गत्वा प्रधानमंत्री जी नरसिंहा राव ने अटल बिहारी वाजपेयी को कहा कि इनको मनाइए, इनको इस्तीफा ना दें, ऐसा कहिए। और अटल बिहारी वाजपेयी के कहने पर ही मनमोहन सिंह जी ने फिर अपना त्याग पत्र नहीं दिया। किस प्रकार का अद्भुत व्यक्तित्व, अनुपम अद्वितीय व्यक्तित्व है, डिवाइन है, ईश्वरीय है। ऐसा व्यक्तित्व असंभव है, कभी मिल नहीं सकता, कभी सोचा नहीं जा सकता है। विपक्ष के नेता के होने के बाद भी ये बात कि मैं आदि शक्ति का पुत्र हूँ, इसलिए पूरा विश्व हम सब एक परिवार हैं। आयम नीजम परम परोवेति गणना लघु चेतसाम उदार चरिता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम। ये सारा विश्व मेरा परिवार है। इस प्रकार की भावना को लेकर चलने वाले वो सर्वमित्र थे, विश्व मित्र थे, अजात शत्रु थे, ऐसा दुनिया ने उनके सबके लिए कहा गया है। भारत अठारह सौ तिरानवे में पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन्स में जब विवेकानंद जी ने अपना प्रबोधन किया और पूरा विश्व स्तब्ध रह गया, वो शिकागो का हाल सात हजार कैपेसिटी से खचाखच भरा हुआ, पाँच मिनट तक लगातार तालियाँ बजाता रहा बहनों और भाइयों के संबोधन पर, और भारत की प्रतिष्ठा को फिर इतना उज्जवल किया, इतना उच्चतम प्रदान दिशा प्रदान की कि सौ वर्षों तक पूरा विश्व भारत के लिए कभी भी किसी ऐसी भावना से बात नहीं किया जिस भावना से कभी वो पहले बात करता था। और उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे के बाद देश के अटल बिहारी वाजपेयी जब उन्नीस सौ छियानवे छियानवे के बाद प्रधानमंत्री जी बने और पोखरण के अंदर विस्फोट हुआ और पाँच बार किया गया, जब भारत को कहा जाने लगा कि डॉक्टर इंडिया है, हाईटेक इंडिया है, ये पोखरण इंडिया है, भारत दुनिया में एक नक्षत्र, ध्रुव नक्षत्र के समान चमचमाने लगा। आज वही कारण है कि भारत के लिए सब दुनिया का देश श्रद्धा के साथ बोलता है। यूएनओ के अंदर पहली बार राष्ट्रभाषा हिंदी में भाषण कर कर दुनिया को ये जतलाने का प्रयास कर दिया कि भारत एक है, भारत भाषा उसकी है, उस वो श्रेष्ठ भारत है, विश्ववंदनीय भारत जो कभी था वही भारत फिर से अब चमत्कृत होकर दुनिया के सामने, उज्जवल नक्षत्र के सामने, नक्षत्र के समान दुनिया में सामने होकर प्रकट होने लगा है। ये उनका ही काम था जो उन्होंने इस प्रकार से किया। मौत से कभी डरे नहीं, मौत से मैं क्यों डरूं, फिर लौट कर तो आऊंगा, फिर वापस आऊंगा। यूएस ने, यूनाइटेड स्टेट्स ने अगर सैंक्शंस लगा दी हम पर पोखरण के विस्फोट के पश्चात, तो उनकी एक अपील के ऊपर नॉन रेजिडेंट इंडियंस ने भारत के खजाने को इतने पैसे से भर दिया कि यूएस मुंह ताकता, यूनाइटेड स्टेट्स जो स्तब्ध रह गया। यूनाइटेड स्टेट्स ने तो हमारा कोई पंद्रह बीस हजार करोड़ रुपए के ऊपर प्रतिबंध लगाया होगा, लेकिन उस समय भारत के खजाने में दुनिया भर की संपदा लौट आई और दुनिया भर का संपदा हमको मिल गया।
इसलिए भारत का अगर कोई यज्ञ है, आहुति है, सेक्रीफाइस है, तप है, तो उसका नाम अटल बिहारी वाजपेयी है। इस प्रकार का जीवन उन्होंने बिताया, उसकी कल्पना कोई कर नहीं सकता, उनको कोई शब्दों में बांध नहीं सकता है। अठारह सौ तिरानवे और फिर उन्नीस सौ छियानवे के बाद तेरह दिन तेरह महीने छः साल के अंदर सरकार चलाते रहे। ऐसा कैसे संभव हो सकता है? आप देखिए, चौबीस चौबीस दलों को लेकर अपनी सरकार को चलाना और सबको प्रसन्न रखना और सब उनसे प्रसन्न होना। शरद पवार भी उसमें मंत्री हैं, पासवान जी भी उसमें मंत्री हैं, नीतीश कुमार जी भी उसमें मंत्री हैं, ममता बनर्जी भी उसमें मंत्री है, प्रकाश सिंह जी बादल भी उसमें हैं। तो ऐसा कौन सा दल है जो अटल बिहारी वाजपेयी के साथ उस 24 दलों के अंदर भारत की सरकार को चलाते समय भारत के माननीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के साथ न चला हो? चौबीस चौबीस अलग अलग प्रकार की संस्कृतियां, अलग अलग प्रकार के विचार, अलग अलग प्रकार की पार्टियों के मैनिफेस्टोज, उन सबको एक ही कर करना, एकाकार करना, ये किसी निर्मल हृदय का, निश्चल हृदय का, निर्विकार हृदय का, निर्लेप हृदय का, निरंकार निरअहंकार हृदय का ही करिश्मा हो सकता है। ये करिश्मा देश के माननीय अटल बिहारी वाजपेयी ने भारत को देने का उस समय का प्रयास किया। और कैसा कैसा अनुचित, कैसा प्रसंग है देखिए, जैसे भीष्म पितामह तीर शैयों पर लेटे रहे और ये सोच करके जब तक भारत का नेतृत्व सक्षम और शुद्ध, शुद्धतम नहीं होगा तब तक प्राण नहीं त्यागूंगा। ऐसे ही अटल बिहारी वाजपेयी भी एक मृत्यु शैया पर पड़े रहे। और जब उनको विश्वास हो गया कि अब 2014 में भारत का बागडोर सक्षम हाथों में है, शुद्ध हाथों में है, जन जन के कल्याण के लिए जो अपना सर्वस्व लुटा दे उसके हाथों में है, तभी अपने प्राणों को त्याग कर कर वो इस देश से चले गए। लेकिन कहाँ चले गए? वो तो हमारे सामने हैं, जिंदा हैं, उनकी बातें हैं, उनका जीवन है, उनके सब उसके जीवन के दिशाओं पर, उनके जीवन की बातों पर सब चलने के लिए हैं। आज देश के माननीय प्रधानमंत्री जी और उनकी पूरी टीम उन्हीं अटल बिहारी वाजपेयी के स्वप्नों को साकार करने के लिए लगातार एक वर्क कल्चर के माध्यम से पूरे देश में लगे हुए हैं। भगवान कृष्ण ने गीता में अटल बिहारी वाजपेयी जैसे महामानवों के लिए लिखा है, मुक्त संगो अनहमवादी धृति उत्साह समन्विता सिद्धि असिद्धियो निर्विकारो कर्ता सात्विक उच्यते।
मुक्त संगो, not attached to anybody, no false pride, no false ego, no false association, no false proprietorship, no false prestige, devoid of all these things. Mukta Sango Anamvadi. I don't exist. I exist only for the divine, you see. I exist only in the service of the divine. मैं तो प्रभु जगन्नाथ का काम करने के लिए हूँ, मैं तो प्रभु जगन्नाथ के लिए हूँ। सो हम ब्रह्मोस्मि, if I exist, I only exist for Lord Prabhu Jagannatha, for divine. That is what Mukta Sango Anamvadi. Dhriti Utsaha Samanvita, whatever the situation may be, whatever the consequences may be, कैसा भी क्यों ना हो, उमंग, उल्लास और उत्साह, zeal और enthusiasm, every moment, every moment, every breath, every throb of the heart dedicated to the altar of Ma Bharati, living goddessness. वहाँ जिसको रामचरितमानस में, रामचरितमानस में तुलसीदास जी ने कहा, देवी देवी भुवन मनमोहिनी, जिसको कहा गया, टैगोर ने देवी भुवन मनमोहिनी कहा, बंकिम चंद्र चटर्जी ने जिनको दुर्गा दश प्रहर धारणी कहा, महर्षि अरविंदु ने जिनको आदिशक्ति महा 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 महामाया कहा, और रामचरितमानस में गोस्वामी तुलसीदास जी ने जो ये कहा, विश्वमूलासी जन सानुकूलासी करशूल धारणी महामूल माया, भुक्ति मुक्ति दायिनी बैहरणी कालिका, मंगल मुद सिद्धि सदनी परव सर्वरीश बदनी, ताप तिमिर तरुण तरणी किरण मालिका, वरम चरम कर कृपान शूल शैल धनुष्मान, धरणी दलनी दानव दल रण करालिका, पूतना पिशाच प्रेत डाकिनी शाकिनी समेत, भूत रै बेताल खग मृगाली जालिका, जय महेश भामिनी अनेक रूप नामिनी, समस्त लोक स्वामिनी हिम शैल बालिका। कुछ भी हो, कैसी भी सिचुएशन क्यों ना हो, every drop of my blood, मेरे रक्त का एक एक कण भारत माता के चरणों में समर्पित है। Never wavering success or failure. Success मिले, सफलता मिले या असफलता मिले, कोई उसका मतलब नहीं। दो सीट आएंगी तब भी चलेगा, एक सौ बयासी आया तब भी चलेगा, पर ये अलग विषय है, इससे परे हटकर है। मैं राष्ट्र का एक छोटा सा अणु हूं, ये ध्यान में रखना। उसका एक छोटा सा कण हूं, अणु हूं, इसी बात को लगातार कहना और इसी बात को एहसास करना। ये थे श्रीमान अटल बिहारी वाजपेयी, भारत रत्न, भारत के माननीय प्रधानमंत्री, जिनके पद चिन्हों पर चलकर आज हम उन्नीस सौ अस्सी के अंदर जो भारतीय जनता पार्टी का उन्होंने उदय किया और कमल का फूल जो चुनाव चिन्ह चिन्हित किया, कहा था, अंधेरा हटेगा, सूरज निकलेगा और भारत फिर से प्रकाश पुंज बनेगा। इसी के साथ उस समय भारतीय जनता पार्टी का बंबई के समुद्र के किनारे पर जो उन्होंने गठन किया, वही आज भारतीय जनता पार्टी, जिसके लिए दुनिया के देश आज भारतीय जनता पार्टी के नेता की, नरेंद्र भाई की प्रशंसा, भारत के माननीय प्रधानमंत्री के गुणगान, भारत के माननीय प्रधानमंत्री का प्रशंसा, भारत के माननीय प्रधानमंत्री के आँखों पर बिठाना, उनके लिए क्या क्या नहीं कहा है दुनिया के देश के लोगों ने, क्योंकि लव ऑफ पावर एक बात है, पावर ऑफ लव दूसरी बात है। यूएनओ के पोर्टल्स पर, दीवारों पर ये शब्द लिखे लिख दिए हैं माननीय प्रधानमंत्री ने, प्रेम देवो भव। Every place is my village, every one is my relative. ऐसा करके भारत के माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो छाप छोड़ी है, वह अटल बिहारी वाजपेयी का ही तो करिश्मा है। हम सब नतमस्तक हैं और उनके हृदय से हृदय से कोटि कोटि उनका वंदन करते हैं, आत्मा में उनको बिठा कर रखे हैं। जैसे भगवान हनुमान के एक एक रक्त की बूंद के ऊपर राम और सीता का चित्र था, ऐसे ही अटल बिहारी वाजपेयी के रक्त की एक एक बूंद पर माँ भारत माता का, उस लिविंग गॉडेस का चित्र था। इसके अतिरिक्त अटल बिहारी वाजपेयी कुछ और नहीं थे। मैं नतमस्तक हूँ और अभिवादन करना चाहता हूँ श्री श्री साहू जी का कि आपने मुझे इस मेमोरियल लेक्चर्स की सीरीज़ पर आपने मुझे आमंत्रण कर कर धन्य किया है, मुझे सौभाग्य प्रदान किया है। मैं बहुत आनंदित हूँ, गर्वित हूँ। पुनः आपका धन्यवाद। वंदे उत्कल जननी, भारत माता की जय।